नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Hemant सरकार के तीन साल की उपलब्धियों को गिनाने निकलेगी खतियानी जोहार यात्रा। Jharkhand की Hemant सरकार आगामी 29 दिसंबर 2022 को तीन साल पूरी कर रही है। खतियानी जोहार यात्रा के माध्यम से राज्य सरकार की उपलब्धियां गिनाने के लिए Jharkhand की यूपीए गठबंधन रैलियां निकालेगा। इसको लेकर विस्तृत योजना तैयार की जा रही है और इसकी जानकारी जल्द ही साझा की जाएगी। बता दें कि Jharkhand में सत्तारूढ़ संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन के सहयोगी दलों Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल ने राज्य सरकार की पिछले तीन साल की उपलब्धियों को गिनाने और अपने कामकाज को लेकर लोगों की राय जानने के लिए पूरे प्रदेश में रैलियां निकालने का फैसला लिया है। इस संबंध में ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने बताया है कि यूपीए की सहयोगी दलों द्वारा राज्य के हर जिले में संयुक्त रूप से रैलियां निकाली जाएगी। इन रैलियों में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सहित अन्य शीर्ष नेता शामिल होंगे। उन्होंने कहा है कि इन रैलियों में चुनावी घोषणा पत्र के अनुरूप राज्य के लोगों के कल्याण के लिए शुरू की गई विभिन्न योजनाओं और परियोजनाओं पर रोशनी डाली जाएगी। Jharkhand के सरकारी छुट्टी 2023 का कैलेंडर जारी। Jharkhand में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार ने वर्ष 2023 के दौरान अपने कर्मचारियों और अधिकारियों को दी जाने वाली सरकारी छुट्टी की घोषणा कर दी है। नए साल में एनआईए एक्ट के तहत कुल 21 राजपत्रित अवकाश का ऐलान किया है। वहीं कार्यपालक आदेश के तहत कर्मचारियों को 12 छुट्टी दी जाएगी। सबसे बड़ी बात यह है कि साल 2023 में दीपावली और विश्वकर्मा पूजा सहित कई बड़े त्यौहार साप्ताहिक अवकाश रविवार के दिन है, इसलिए सरकार की ओर से इसके लिए अलग से कोई छुट्टी देने का प्रावधान नहीं किया गया। कार्मिक विभाग जल्द ही इससे संबंधित आदेश जारी कर देगा। cm Hemant ने पीएम मोदी को लिखा पत्र, कानून पर पुनर्विचार का आग्रह। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पीएम नरेंद्र मोदी को पत्र लिखा है। इसमें केंद्र सरकार द्वारा लाए गए उस कानून पर आपत्ति जताई है जिसमें कहा गया है कि आदिवासियों और वनों पर निर्भर रहने वाली की सहमति सुनिश्चित किए बिना निजी डिपार्टमेंट वनों को काट सकेंगे। मुख्यमंत्री ने इस प्रस्ताव पर पुनर्विचार करने का आग्रह किया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पत्र के माध्यम से कहा है कि Jharkhand में बत्तीस प्रकार की जनजातियां निवास करती है जो प्रकृति के साथ समरसतापूर्वक जीवन जीती है। ये पेड़ों की पूजा और रक्षा करते हैं। जो लोग इन पेड़ों को अपने पूर्वजों के रूप में देखते हैं, उनकी सहमति के बिना पेड़ों को काटना उनकी भावना पर कुठाराघात करने जैसा है। वन अधिकार अधिनियम 2006 को परिवर्तित कर वन संरक्षण नियम 2022 ने गैर वानिकी उद्देश्यों के लिए वन भूमि का उपयोग करने से पहले ग्राम सभा की सहमति प्राप्त करने की अनिवार्यता आवश्यकताओं को समाप्त कर दिया है।
Giridih में दिव्यांग बच्चों के लिए अनोखी पहल। विश्व दिव्यांग दिवस 3 दिसंबर को है। इसे लेकर Giridih जिले के बगोदर प्रखंड के मेक इंडिया स्कूल के छात्रों ने दिव्यांग बच्चों के लिए अनोखी पहल की है। स्कूल के छात्र छात्राओं ने अपनी पॉकेट मनी से दिव्यांग बच्चों के चेहरे पर खुशी लाने की कोशिश की। इन्होंने दिव्यांग बच्चों को आर्थिक सहयोग किया। स्कूल के निदेशक हाजी दिल मोहम्मद ने गर्म वस्त्र भी वितरित किए। ठंड को देखते हुए मानव विकलांग सेवा केंद्र के दिव्यांग बच्चों को गर्म वस्त्र दिया गया। बता दें, विश्व दिव्यांग दिवस को लेकर दिव्यांग बच्चों की बेहतर शिक्षा के लिए आर्थिक सहायता की गई है। स्कूल के निदेशक हाजी दिल मोहम्मद ने बताया है कि दिव्यांग दिवस पर संस्था के दिव्यांग बच्चों को सहयोग किया गया है। Jharkhand में सत्रह हज़ार पाँच सौ बहत्तर हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति के लिए नई मेरिट लिस्ट बनेगी। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति के लिए सरकार को अब एक कॉमन मेरिट लिस्ट तैयार करना होगा। इस मेरिट लिस्ट में स्थानीय नियोजन नीति के तहत जिन शिक्षकों की नियुक्ति हो गई है तथा वैसे अभ्यर्थी जो हाई कोर्ट की आम सूचना के बाद प्रतिवादी बने थे, उन्हें शामिल किया जाएगा। इसमें वैसे उम्मीदवारों की नियुक्ति पहले की जाएगी जो कोर्ट गए थे। शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को इसी तर्ज पर मेरिट लिस्ट बनाने का निर्देश दिया है। बता दें, जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस सी टी रवि कुमार की अदालत ने 9 दिसंबर को सरकार को मेरिट लिस्ट पेश करने का भी निर्देश दिया। शीर्ष अदालत ने शुक्रवार को स्पष्ट किया है कि हाई कोर्ट की आम सूचना के बाद जो उम्मीदवार प्रतिवादी नहीं बने थे, उन पर शीर्ष अदालत विचार नहीं करेगी। सुनवाई के दौरान राज्य के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह अदालत में सशरीर मौजूद थे। दिव्यांगता सर्टिफिकेट बनाने में पैसा मांग करे तो करे शिक्षा मंत्री को कॉल। अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस की पूर्व संध्या पर Jharkhand disable sport and welfare academy, विकलांगता राहत सेवा संस्थान और disable relief and development foundation की ओर से सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। बता दें, Ranchi में अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगता दिवस की पूर्व संध्या पर सांस्कृतिक कार्यक्रम सह सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता शामिल हुए। दिव्यांग होने के बावजूद अपने अपने क्षेत्र में नाम कमाने वाले दिव्यांगों को स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने सम्मानित किया है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार दिव्यांगों के अधिकार और उनकी सुविधाओं को लेकर तत्पर है। बता दें, राज्य में निःशक्तता आयुक्त का पद दो साल से खाली रहा है। हालाँकि अभी प्रभार पर निःशक्तता आयुक्त हैं। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि मुख्यमंत्री जल्द स्थानीय निःशक्तता आयुक्त बहाल करेंगे। स्वास्थ्य मंत्री ने अपना मोबाइल नंबर नौ चार तीन एक एक आठ चार छः सात छः सार्वजनिक करते हुए कहा है कि राज्य में कहीं भी स्वास्थ्य विभाग में दिव्यांग सर्टिफिकेट बनाने में पैसा की मांग करता है तो इस नंबर पर कॉल करें।
साइबर ठगी पर राज्यपाल ने जताई चिंता। राजभवन में भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में भारतीय रिजर्व बैंक के अधिकारियों और बैंक अधिकारियों के साथ राज्यपाल रमेश बैस ने संवाद किया। राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि बैंक आए व्यक्ति से अच्छा व्यवहार करे। हमारे देश में ग्राहक को भगवान समझा जाता है, बैंक आए व्यक्ति भी ग्राहक हैं। उन्होंने कहा है कि आज बैंकिंग सेवा में बदलाव आया है। पहले ऋण लेने के लिए लोगों को बैंक जाकर आग्रह करना पड़ता था, लेकिन अब बैंक प्रतिनिधि ग्राहक के द्वार ऋण देने पहुँचने लगे हैं। Jharkhand में शिक्षकों के नब्बे हजार पद रिक्त। केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने कहा है कि Jharkhand में शिक्षकों की काफ़ी कमी है। शिक्षकों की कमी से स्कूलों में बच्चों की पढ़ाई बाधित हो रही है। शिक्षा मंत्री ने मुख्यतः केंद्र प्रायोजित योजनाओं की समीक्षा की बैठक के बाद पत्रकारों से बात करते हुए कहा है कि Jharkhand में शिक्षा के विकास में सबसे बड़ी बाधक शिक्षकों की कमी है। राज्य में शिक्षकों के कुल नब्बे हजार पद रिक्त हैं। उन्होंने कहा है कि इनमें से चौहत्तर हजार पद तो केवल प्राथमिक स्कूलों में ही रिक्त हैं। उन्होंने बताया है कि अधिकारियों के द्वारा जानकारी दी गई है कि नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की गई है। प्राथमिक विद्यालय में पचास हजार पद सृजित किया गया है। प्लस टू स्कूलों में तीन हजार शिक्षकों की नियुक्ति के लिए आवेदन जमा लिया जा रहा है। Jharkhand के नौ लाख छात्रों को तीन साल से नहीं मिली साइकिल। Jharkhand में गरीब छात्रों को पिछले तीन वर्षों से साइकिल नहीं मिल रही है। राज्य में आठवीं कक्षा में पढ़ने वाले एससी, एसटी, ओबीसी और अल्पसंख्यक छात्रों को साइकिल देने की योजना है, लेकिन वर्ष 2020 से ही कल्याण विभाग द्वारा संचालित योजना का लाभ स्कूली छात्र छात्राओं को नहीं मिल पाया है। बता दें, लगभग नौ लाख से ज़्यादा बच्चे इस योजना से वंचित रह गए हैं। जिन विद्यार्थियों को आठवीं कक्षा में साइकिल नहीं मिली थी, वे बिना साइकिल ही नौवीं और दसवीं की कक्षा में पहुँच गए। शैक्षणिक सत्र 2020-21 और 21-22 के छात्रों को साइकिल नहीं मिल सकी है। नीरज चोपड़ा जुलाई में आएँगे Ranchi. Jharkhand एथलेटिक्स संघ Ranchi में 2023 में एथलेटिक्स के दो बड़े आयोजन की तैयारी कर रहा है। पहला आयोजन फरवरी में होगा, जबकि दूसरा जुलाई में होगा। फरवरी में मोराबादी में इंटरनेशनल रेस वॉक चैंपियनशिप और जुलाई 2023 में बासठवीं national inter state senior athletics championship का आयोजन होगा, जो कि एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप का क्वालिफिकेशन इवेंट होगा। इस चैंपियनशिप में Olympic gold medallist Neeraj Chopra सहित अन्य स्टार शामिल होंगे। Ranchi में राजभवन के समक्ष ट्रेड यूनियन नेताओं का प्रदर्शन। राजधानी में विभिन्न ट्रेड यूनियन के नेताओं ने प्रदर्शन किया। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार द्वारा लगातार श्रम कानूनों को कमजोर करने की कार्रवाई का विरोध किया। साथ ही चार नए श्रम संहिताओं और आवश्यक रक्षा सेवा अधिनियम को रद्द करने की मांग के साथ ट्रेड यूनियन और सीआईटीयू ने संयुक्त रूप से जिला स्कूल से राजभवन विरोध मार्च किया। साथ ही तमाम नेताओं ने राजभवन के समक्ष प्रदर्शन किया।
नक्शा पास पर हाई कोर्ट की रोक। Jharkhand हाईकोर्ट ने Ranchi नगर निगम व आरआरडीए में नक्शा पास करने के लिए 20 से लेकर 30 रुपये प्रति वर्ग फीट अवैध राशि वसूली के मामले में स्वतः संज्ञान से दर्ज याचिका पर गुरुवार को सुनवाई की। कोर्ट ने नगर निगम व आरआरडीए में नक्शा स्वीकृति करने की प्रक्रिया पर फिलहाल रोक लगा दी है। जस्टिस एस चंद्रशेखर व जस्टिस रत्नाकर भेगड़ा की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई करते हुए Ranchi नगर निगम के नगर आयुक्त व आरआरडीए के उपाध्यक्ष की कार्यशैली पर फटकार लगाई। खंडपीठ ने मौखिक रूप से कहा है कि इन संस्थानों में भ्रष्टाचार व्याप्त है, भ्रष्टाचार रोकने के लिए कोई कार्रवाई नहीं की गई है। ईडी ने जब्त की आईएएस पूजा सिंघल की संपत्ति। ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में Sanjeevani health care private limited के अधीन चल रहे पल्स हॉस्पिटल और पल्स डायग्नोस्टिक को अस्थायी रूप से जब्त करने का आदेश जारी कर दिया है। जब्त संपत्तियों में अस्पताल में लगे उपकरण और मशीनों के अलावा अमित झा के नाम पर खरीदी गई जमीन शामिल है। जब्त संपत्ति की कीमत बयासी पॉइंट सात सात करोड़ रुपए आंकी गई है। इन संपत्तियों पर फिलहाल उसके वर्तमान मालिकों का ही कब्जा रहेगा, यानी अस्पताल और डायग्नोस्टिक सेंटर पहले की तरह चलते रहेंगे, लेकिन इनकी खरीद बिक्री नहीं हो सकेगी। खरसावां में पहली बार अंडर और पोस्ट ग्रेजुएट की होगी पढ़ाई। कोल्हान प्रमंडल अंतर्गत सरायकेला खरसावां मुख्य मार्ग पर असुरा गांव के पास नवनिर्मित खरसावां डिग्री कॉलेज में शुक्रवार से पठन पाठन का कार्य शुरू हो गया। कोल्हान यूनिवर्सिटी के vice chancellor professor Gangadhar Panda ने दीप प्रज्वलित एवं शिलापट अनावरण कर कॉलेज का उद्घाटन किया। खरसावां में पहली बार अंडर ग्रेजुएट के साथ साथ पोस्ट ग्रेजुएट की भी पढ़ाई होगी। देवघर वासियों को मिलेगा रिंग रोड का तोहफा। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने एनएचएआई के माध्यम से देवघर रिंग रोड का टेंडर निकाल दिया है। यह रिंग रोड एयरपोर्ट, एम्स होते हुए जसीडीह एवं बासुकीनाथ फोर लेन से कनेक्ट होगी। एनएचएआई ने एक हज़ार सैंतालीस करोड़ का देवघर रिंग रोड का टेंडर 2 दिसंबर को निकाल दिया है। 9 फरवरी 2023 तक टेंडर की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी एवं मार्च से रिंग रोड का काम चालू होने की संभावना है। मंत्रालय ने टेंडर इनवाइटिंग अथॉरिटी के रूप में अजय गुप्ता को नियुक्त किया है। टेंडर के अनुसार दो साल में रिंग रोड का काम पूरा करना है। कोडरमा में ऑनलाइन भेजे जाते हैं लॉटरी का टिकट नंबर। कोडरमा में पुलिस की लगातार हो रही कार्रवाई के बावजूद अवैध लॉटरी का खेल रुक नहीं रहा है। पुलिस ने थाना क्षेत्र के भादोडीह में अवैध रूप से लॉटरी का संचालन करने के मामले में एक बार फिर कार्रवाई करते हुए दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों में मोहम्मद सद्दाम पिता मोहम्मद शरीफ एवं मुकेश साह पिता नंद किशोर साह निवासी भदोडीह शामिल हैं। जानकारी के अनुसार तिलैया थाना की पुलिस को उक्त स्थल पर अवैध रूप से लॉटरी टिकट का संचालन करने की सूचना मिली थी। इसके बाद पुलिस टीम द्वारा छापेमारी किया गया।
dumka सेंट्रल जेल के मुख्य द्वार पर फायरिंग। dumka स्थित सेंट्रल जेल के मुख्य द्वार पर तैनात एक संतरी पर शुक्रवार की शाम बाइक सवार तीन नकाबपोश अपराधियों ने तीन गोली चलाई है। हालाँकि खतरे की आशंका पर वहीं बैठ गया और गोलियाँ दीवार में टकराती चली गई। इससे वह बाल बाल बच गया है। बहरहाल अति सुरक्षित माने जाने वाले इस क्षेत्र की बात कौन करे, मुख्य द्वार पर हुई फायरिंग ने सुरक्षा व्यवस्था की पोल खोल दी है। और तो और वहां मौजूद सीसीटीवी कैमरा तक सही नहीं है कि अपराधियों की पहचान की जा सके। लिहाजा अपराधियों को पकड़ने में जेल और स्थानीय पुलिस प्रशासन अंधेरे में तीर मार रही है। लोहरदगा में मुख्यमंत्री के आगमन की तैयारियाँ। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के संभावित लोहरदगा जिला भ्रमण को लेकर उप विकास आयुक्त गरिमा सिंह की अध्यक्षता में समाहरणालय सभागार में बैठक हुई। बैठक में मुख्य रूप से सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना, मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना, मुख्यमंत्री पशुधन योजना, सर्वजन पेंशन योजना, केसीसी, Jharkhand राज्य फसल राहत योजना, मुख्यमंत्री ऋण माफी योजना, मनरेगा छात्रवृत्ति योजनाएँ और पर्यटन एवं खेलकूद योजनाओं में जिला के उपलब्धि की समीक्षा की गई। खेलो Jharkhand फुटबॉल में कांके की टीम चैंपियन। Ranchi जिला स्तरीय खेलो Jharkhand प्रतियोगिता के तहत शुक्रवार को बालिका उच्च विद्यालय बरियातू में छठी से आठवीं कक्षा के बालिकाओं के लिए फुटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इसमें 18 प्रखंडों की टीमों ने भाग लिया। कांके प्रखंड की टीम विजेता और लापुंग प्रखंड की टीम उप विजेता रही। विजेता टीम को द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित नरेंद्र सिंह सैनी ने ट्रॉफी देकर पुरस्कृत किया। पलाश ट्रेड फेयर में आठ देशों के शिल्पकारों की दिखेगी कला। सरना महिला विकास समिति द्वारा 4 से 13 दिसंबर तक Jharkhand इंटरनेशनल ट्रेड फेयर सह पलाश महोत्सव का आयोजन मोराबादी मैदान में होगा। इसमें भारत के अलावा सात देशों के करीब 450 कुशल शिल्पकार अपनी दो लाख पचास हजार शिल्पकला का प्रदर्शन करेंगे। यह जानकारी समिति की फूलमती टोपो, पूजा टोपो के अलावा अजीत भकोड़िया, अब्दुल रजा कासमी, नितेश सिंह ने संयुक्त रूप से प्रेस वार्ता कर दी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.